Hello everyone, thank you so much for joining in. Guys, इस वीडियो में हम लोग जो डिस्कशन करेंगे वो डिस्कशन है बजट एलोकेशन के बारे में। हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है एक फेसबुक एड कैंपेन को रन करने से पहले, और उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर था बजट। आपका बजट ही डिसाइड करता है कि आपको कितना रिजल्ट किस टाइम में और you know कितना कितनी फास्ट स्पीड के साथ मिलेगा और बहुत सारी चीज़ें हैं। क्योंकि अगर आपने बजट डिसाइड नहीं किया है या बजट प्रॉपरली एलोकेट नहीं किया है तो क्या होगा कि या तो बजट जल्दी खत्म हो जाएगा या बजट आप कह सकते हैं कि खर्च भी होगा लेकिन रिजल्ट आपको नहीं मिलेंगे। तो बजट एलोकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और फेसबुक में आप दो लेवल से या दो लेवल पर बजट को जो है वो एलोकेट कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से लेवल हैं जहां पर आप बजट को एलोकेट कर सकते हैं। तो यहां पर दो लेवल पे आप बजट को एलोकेट कर सकते हैं, वो है कैंपेन लेवल और एडसेट लेवल। प्रीवियस वीडियोस में हम ये देख चुके हैं कि फेसबुक एड अकाउंट का जो स्ट्रक्चर है या कैंपेन का जो स्ट्रक्चर है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले कैंपेन लेवल, कैंपेन के अंडर बाद आता है एडसेट लेवल और एडसेट के बाद आता है एड लेवल। यहाँ पर इसको समझाने के लिए मैं आपको एक जो इमेज है वो भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कैंपेन का जो स्ट्रक्चर है, कैंपेन का पूरा ओवरऑल स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है। सबसे ऊपर होता है कैंपेन लेवल, फिर उसके अंदर मल्टीपल एडसेट्स होते हैं तो एडसेट लेवल, और उसके अंदर फिर मल्टीपल एड कॉपीज होती हैं या एड्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं एड लेवल। तो बजट आप दो जगह असाइन कर सकते हैं, या तो सबसे ऊपर कैंपेन लेवल पे डिसाइड कर सकते हैं या फिर आप एडसेट लेवल पे डिसाइड कर सकते हैं। अभी जो बजट है वो भी आप दो तरीके से डिसाइड कर सकते हैं, या तो आप डेली बजट डाल सकते हैं या फिर आप टोटल लाइफ टाइम बजट डाल सकते हैं। इसका मतलब कि आपने टोटल एक टाइम फिक्स कर लिया कि मेरे को इस डेट से इस डेट तक फॉर एग्जांपल ट्वेंटी डेज के लिए एड रन करना है और मेरा टोटल बजट जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड है, तो ऑटोमेटिकली वो जो बजट है वो पूरा लाइफ टाइम बजट काउंट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दोनों में डिफरेंस क्या है, फेसबुक ने ये दोनों फीचर्स क्यों दिए हैं, क्या फ़र्क है अगर हम कैंपेन लेवल पे बजट डिसाइड करें या फिर एडसेट लेवल पे बजट डिसाइड करें तो दोनों में फ़र्क क्या होता है और दोनों में जो इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंस है या सिग्निफिकेंस है दोनों की वो क्या है। तो सबसे पहले मैं ये आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कि यहाँ पर ये कौन-कौन से ऑप्शन कहाँ पर आपको दिखते हैं। तो जैसे आप अपने एड्स मैनेजर पर आएंगे और एक नया कैंपेन क्रिएट करेंगे और मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्टिव आप चूज़ करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं लीड जनरेशन चूज़ कर लेता हूँ अभी के लिए, और थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ चीज़ें आपसे मांगी जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल कैंपेन नेम हमने दे दिया, तो यहाँ पे हमने दे दिया डेमो, उसके बाद हम करते हैं कंटिन्यू। अब जो यहाँ पर कैंपेन लेवल है वहाँ पर कौन-कौन से ऑप्शन हमें देखने को मिलते हैं वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए कैंपेन का जो नेम है वो आ गया, जो भी कैटेगरीज हैं, बाइंग है, ऑक्शन है। यहाँ पर थोड़ा सा आप नीचे आओगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा कैंपेन बजट Optimization. मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ इसको।
Campaign Budget Optimization, यानी यहाँ पर कैंपेन लेवल पे भी आप बजट एलोकेट कर सकते हो। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये जो ऑप्शन है वो अभी ऑफ है। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन क्या है, दूसरा ऑप्शन है एड सेट लेवल। तो अगर मैं एड सेट लेवल पे जाता हूँ नेक्स्ट करके या डायरेक्टली यहाँ से क्लिक करके, तो थोड़ा सा अगर मैं स्क्रॉल करूंगा तो यहाँ पर भी जो बजट एंड शेड्यूल वाला ऑप्शन है, यहाँ से भी मैं बजट डिसाइड कर सकता हूँ। दोनों में से किसी एक जगह पे मुझे बजट देना होगा, दोनों जगह बजट मैं डिसाइड नहीं कर सकता हूँ। मैंने कैंपेन पे ऑफ कर रखा है इसलिए मुझे एड सेट पे दिख रहा है। अगर मैंने कैंपेन पे ऑन कर दिया, यहाँ से इस ऑप्शन को मैंने ऑन कर दिया, तो अब जो एड सेट लेवल पे है वहाँ मुझे बजट नहीं दिखाई देगा, यानी मैं बजट को कंट्रोल नहीं कर सकता। ये देखिए यहाँ पर अब मुझे कोई भी बजट सेट करने का या एंटर करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है क्योंकि वो मैंने कैंपेन लेवल पे कर दिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं कि कैंपेन लेवल पे जो आप बजट डिसाइड करते हैं उसमें क्या-क्या ऑप्शन मिलते हैं। तो जैसे ही मैंने इस ऑप्शन को ऑन किया, मैं अगेन इसको जूम इन करता हूँ, तो जैसे ही मैंने इस ऑप्शन को ऑन किया तो यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर आ गया कैंपेन बजट। दो टाइप का बजट है, एक तो है डेली बजट या फिर life time budget. Daily budget में हमने डिसाइड कर लिया कि पर डे हम कितना अमाउंट खर्च करना चाहते हैं, या फिर अगर हमने लाइफ टाइम बजट को सेट किया तो यहाँ पर टोटल बजट हमने डाल दिया और यहाँ पर हम जो एड शेड्यूलिंग है, इसका मतलब लाइफ टाइम का मतलब कोई एक पर्टिकुलर स्टार्टिंग डेट और कोई एक पर्टिकुलर एंड डेट हमें सेट करनी पड़ेगी। तो यहाँ से इसको एडिट करेंगे और यहाँ पर जो एड्स हैं उनकी स्टार्ट और एंड डेट यहाँ पर डिसाइड कर देंगे। तो ये ऑप्शन जैसे ही मैंने टिक मार्क किया, अब अगर एड सेट लेवल के अंदर मैं आऊँगा तो वहां पर मेरे पास स्टार्टिंग डेट, ये देखिए स्टार्टिंग डेट और एंड डेट, ये मेरे को ऑप्शन मिल जाता है अगर मैं लाइफ टाइम बजट सेट करता हूं। अगर लाइफ टाइम बजट के साथ मैं नहीं जाता हूं, सिर्फ डेली बजट के साथ जाता हूं, तो मैं यहाँ इसको चेंज कर सकता हूं। सबसे पहली चीज़ आपको समझ में आ गई। तो लाइफ टाइम बजट और डेली बजट सेम ऑप्शन मुझे एड सेट लेवल पे भी मिलता है, मैं वो भी दिखा देता हूँ। अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ और आता हूँ एड सेट लेवल पे, क्योंकि देखिए जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन कौन से ऑप्शन कहाँ कहाँ किस लेवल पे आपको मिलते हैं। तो यहाँ पे एड सेट लेवल पे मैं आ चुका हूँ और यहाँ पर अब मुझे बजट एंड शेड्यूल के अंदर बजट का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पे भी दो ऑप्शन है, डेली बजट और life time budget. Daily budget में मैं बजट शेड्यूल कर सकता हूँ या फिर लाइफ टाइम बजट मैंने चूज किया तो यहाँ पर भी स्टार्ट डेट और एंड डेट मुझे दिख रही है। तो ऑप्शन सेम है, लेकिन फिर दो जगह क्यों है? अगर सारी चीज़ें सेम ही है, ऑप्शन सेम है, जो भी हमें you know facilities मिल रही है वो सेम है, तो दो लेवल पे क्यों है? एक ही लेवल पे रख लेते। फेसबुक को क्या मज़ा आया इस चीज़ में कि उसने दो लेवल पे इसको रखा, और ये इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, कुछ तो सोच के रखा होगा। तो देखिए यहाँ पर हम इसको समझते हैं कि जब आप कैंपेन लेवल पे बजट डिसाइड करते हो, जब आप क्या करते हो, कैंपेन लेवल पे बजट डिसाइड करते हो, तो होता क्या है कि जो मैंने आपको ये वाला अभी फोटो दिखाई थी, ये इमेज दिखाई थी, इसके अंदर आप देखोगे एक कैंपेन के अंदर मल्टीपल एड सेट हो सकते हैं। एक कैंपेन के अंदर मल्टीपल एड सेट हो सकते हैं। तो अब अगर आप एड सेट लेवल पे टारगेट कर रहे हो बजट या फिर सेट कर रहे हो, तो होगा क्या, मान लीजिए आपने दो के, दो एड सेट बनाए, एक एड सेट पे आपने दे दिया पाँच सौ रुपये, दूसरे पे भी दे दिया आपने पाँच सौ रुपये। इसी तरह से आपने मल्टीपल एड सेट बनाए। तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी वो फेस करनी ये पड़ेगी कि आपको हर सेट एड सेट पे मैनुअली बजट अलोकेट करना पड़ेगा, यानी उसको मैनेज करना पड़ेगा। तो जितने एड सेट उतने ही बजट और उतना ही ज़्यादा उनको मॉनिटर करने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। ये पहला चैलेंज है। दूसरा चैलेंज क्या आ सकता है आपके साथ एड सेट में? मान लीजिए आपने दो एड सेट बनाए, एड सेट वन और एड सेट टू, दोनों में आपने बजट डाला, लेकिन एक एड सेट का जो बजट है वो टोटल जो 24 आवर्स है दिन के, उसमें पूरा स्पेंड हुआ ही नहीं। उसमें क्या हुआ, पूरा स्पेंड हुआ ही नहीं। मान लीजिए पाँच सौ रुपये में से सिर्फ दो सौ रुपये खर्च हुए और तीन सौ रुपये बच गए, और जो दूसरा एड सेट, एड सेट है उसमें पूरा बजट खर्च हो गया। तो अब अगेन ये मेजर करने का भी आपके सामने चैलेंज है कि दो सौ रुपये खर्च हुए तो तीन सौ क्यों नहीं हुए, टोटल अमाउंट स्पेंड क्यों नहीं हुआ। या फिर अगर मान लीजिए पाँच सौ रुपये पूरे ही खर्च हो गए, मान लीजिए दिन खत्म नहीं हुआ और अभी आधा ही दिन खत्म हुआ और उसमें पाँच सौ रुपये खर्च हो गए, तो अब जो बचा हुआ दिन है यानी जितने भी घंटे बचे हुए हैं उस दिन में, उसमें आपका ऐड नहीं दिखाई देगा क्योंकि यहाँ पर बजट खत्म हो चुका। तो ये अगेन एक चैलेंज है। और एक और चैलेंज यहाँ पे बता देता हूँ कि एक से ज़्यादा एडसेट बनाने के पीछे हमारा टारगेट क्या होता है। एक से ज़्यादा एडसेट बनाने के पीछे हमारा टारगेट होता है कि हम मल्टीपल टाइप के ऑडियंस को you know track कर पाएँ, टारगेट कर पाएँ, या फिर अगर सेम ऑडियंस को भी कर रहे हैं तो हम ये देख पाएँ कि कौन सा एडसेट हमारे लिए बेटर रिजल्ट लेके आता है, यानी हम अल्फा बीटा टेस्टिंग कर पाए। अब अगर एडसेट पे हम लेवल पे जो है बजट एलोकेट करेंगे तो हर एडसेट पे हमें मैनुअली बजट एलोकेट करना पड़ेगा। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है कैंपेन लेवल। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है कैंपेन लेवल। इसका मतलब क्या है, हमने बोला कि हम एडसेट यानी फेसबुक ने आपको ऑप्शन दिया कि आप एडसेट लेवल पे बजट को एलोकेट मत करो। आप क्या करो, आप जो कैंपेन लेवल है उस पर बजट एलोकेट कर दो, जो भी आपका स्टार्ट डेट है, एंड डेट है, लाइफ टाइम है, डेली है, जो भी बजट है वहां पर आप सेट कर दो। अब आप उसके अंदर जितने भी एडसेट बनाना चाहते हो बनाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपने कैंपेन लेवल पे सेट कर दिया बजट, अब आप जितने भी एडसेट बनाना चाहते हो बनाओ, जितने भी एड कॉपीज बनाना चाहते हो बनाओ। फेसबुक क्या करेगा, एडवांटेज समझिए अब इसका। फेसबुक क्या करेगा कि मान लीजिए आपने कैंपेन लेवल पे 4000 पर डे का बजट लगाया, ठीक है, 4000 पर डे का आपने बजट लगा दिया और चार एड सेट बना दिए, चार एड सेट आपने बना दिए, तो technically one thousand rupees per ad set हमारा एक टेक्निकली मोटा मोटा हिसाब लगाएं तो ये ऐसा हो गया, 4000 टोटल लगा दिया। अब होगा क्या कि क्योंकि हमने कैंपेन लेवल पे लगाया है तो जो कैंपेन है उसके पास ये कंट्रोल है कि वो कंटिन्यूसली ये मॉनिटर करेगा कि कौन सा एड सेट अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसके किस किस पर्टिकुलर एड सेट के पास ज्यादा अपॉर्चुनिटीज आ रही है। हो सकता है ना कि चारों एड सेट सेम परफॉर्म ना करें, क्योंकि चारों में से कोई एक है जो बेस्ट परफॉर्म कर रहा है या ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, जो बाकी बाकी तीन है वो कम कम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, हो सकता है ये चीज। तो होगा क्या कि कैंपेन लेवल पे जब आप बजट डिसाइड कर देते हैं तो अब ये फेसबुक के एल्गोरिथम मॉनिटर करेगी कि किस एड सेट को कितना बजट मुझे एलोकेट करना है। 4000 आपने टोटल दे दिया पर डे का, चार एड सेट है, अब जो जितना अच्छा परफॉर्म करेगा या जिसके पास जितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटी आएगी उसके हिसाब से फेसबुक उस पर्टिकुलर एड सेट को बजट एलोकेट करता जाएगा। तो ऐसा हो सकता है कि at the end of the day जब पूरा दिन खत्म हो गया तो आप देखेंगे कि अगर चार एड सेट है ए बी सी डी, तो एक में एक के अंदर तीन हजार रुपये खर्च हुए हों, बी के अंदर सिर्फ दो सौ रुपये खर्च हुए हो, जो सी है उसके अंदर पाँच सौ खर्च हुए हो और डी के अंदर सिर्फ मान लीजिए तीन सौ रुपये या दो सौ रुपये खर्च हुए। ऐसा हो सकता है। क्यों? क्योंकि ए को ज़्यादा चांसेस मिले, ए की जो ऑडियंस थी, ए की जो टारगेटिंग थी, उसके हिसाब से जो ए एड सेट है उसमें जितने भी एड कॉपीज हैं उनको ज़्यादा चांस मिला ऑप्शन के अंदर, उनके लिए ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हुई। तो अब आपको मैनुअली एड सेट लेवल पे चेक करने की जरूरत नहीं है। अब जो भी आप मॉनिटरिंग है, जो भी आप एनालिटिक्स है, वो कैंपेन लेवल पे सेट कर सकते हैं, कैंपेन लेवल पे चेक कर सकते हैं कि कैंपेन में जितने भी एड सेट थे वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। तो अब आपके जितने चैलेंजेस थे ना, एक तो मैनुअली चेक करना हर एड सेट के बजट को, वो खत्म हो गया। मैनुअली कंट्रोल करना एड सेट के बजट को, वो खत्म हो गया। एड सेट लेवल पे मॉनिटर करना, वो सारी चीजें खत्म हो गई। आप सीधा आप कैंपेन लेवल पे कर सकते हो। तो आपकी जो प्रॉब्लम्स है यानी जो हैसल है उसको कम कर दिया Campaign Budget Optimization ने। इसको बोलते हैं CBO, campaign budget optimization. It means आप जब आप कैंपेन लेवल पे बजट डिसाइड करते हो तो जो कैंपेन है वो इक्वली सब में बजट डिस्ट्रीब्यूट करता है, लेकिन जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, जिसको ज्यादा रिक्वायरमेंट है बजट की, ऑटोमेटिकली उसको ज्यादा बजट अलोकेट दे देता है, और जिसको रिक्वायरमेंट नहीं है उसको कम बजट अलोकेट कर देता है। तो मतलब ये कुछ इस तरह से है कि आपने मान लीजिए, अब जैसे हमारे घर में पेरेंट्स है, ठीक है, तो बचपन में क्या होता था कि कोई रिश्तेदार आया, ठीक है, उसने हमें पैसे दिए, कुछ पाँच दस रुपये बीस रुपये दे के गए हमारे हाथ में। मान लीजिए हम तीन चार भाई बहन हैं या दो तीन भाई बहन हैं, उन सबके हाथ में बीस बीस रुपये दे दिए। तो हमारी मम्मी या पापा क्या बोलते थे, खासकर मम्मी बोलती है कि लाओ लाओ मुझे दे दो, जब भी तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी मैं दे दूंगी। ऐसा ही होता था कि तुम्हारे लिए नए कपड़े खरीद लेंगे या चॉकलेट खा लेंगे, मतलब क्यों उन्हें पता है कि अभी अगर दिया तो या तो खर्च कर देंगे या कहीं खो देंगे या कुछ भी और हो जाएगा, ठीक है। तो उस केस में क्या होता था कि मम्मी जो है हमारी वो कंट्रोल ले लेती थी। तो वैसे ही हम जो जितने भी बच्चे हैं उनको आप एडसेट समझिए और हमारी जो मम्मी है उनको आप समझिए कैंपेन। तो यहाँ पर एक मॉनिटर हो गया, यहाँ पर एक कंट्रोलर हो गया आपके पास कि जो बजट है अब वो एडसेट के हाथों में नहीं है, अब वो उस कैंपेन यानी कंट्रोलर के हाथों में है। जिस भी बच्चे को जो नीड होगी, मान लीजिए नेक्स्ट दिन ही हमें पता चला या मम्मी को पता चला कि जो मतलब सबसे छोटा वाला बच्चा है उसके लिए कुछ पर्टिकुलर खाने का आइटम खत्म हो गया है या उसके लिए लाना है या कपड़े लाने फॉर एग्जाम्पल। तो क्या किया मम्मी ने, जो बजट था टोटल उसमें से निकाला बजट और उसके लिए रिक्वायरमेंट। तो क्यों? क्योंकि उसको अभी उस चीज़ की नीड है, इसलिए उसको बजट दे दिया। बाद में जब और बच्चों को नीड होगी तब उसके अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट कर देगी, ठीक है। इसी तरह से कैंपेन क्या करता है कि कैंपेन भी आपके एड सेट में इक्वली बजट डिस्ट्रीब्यूट करता है, बट अगर मान लीजिए कोई अच्छा परफॉर्म कर रहा है या किसी को रिक्वायरमेंट ज्यादा है और उससे रिजल्ट आ रहा है तो बजट क्या करेगा, वो उस पर्टिकुलर एड सेट को दे देगा। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इस पूरे इस पूरे एल्गोरिथम या इस पूरे प्रोसेस का ऑब्जेक्टिव क्या है कि आप एज ए एडवर्टाइजर जो आप एड रन कर रहे हैं उसको अच्छे से अच्छे रिजल्ट ला के दिया जाए, वो भी लोएस्ट कॉस्ट में, वो भी लोएस्ट कॉस्ट में। तो जो भी अच्छा परफॉर्म करेगा उसको बजट अलोकेट हो जाएगा, रन टाइम पे आपको उसकी झंझट करने की जरूरत नहीं है और ऑटोमेटिकली जो है वो फेसबुक आपको अच्छा रिजल्ट लाकर देगा। तो अब यहां पर अगर आप देखेंगे एट कैंपेन लेवल, अगर आप कैंपेन लेवल पे बजट डिसाइड करते हैं तो उसको बोलते हैं क्या CBO, campaign budget optimization, यानी आप कैंपेन लेवल पर सेट कर रहे हैं। और अगर आप एड सेट लेवल पर सेट कर रहे हैं तो इसको बोलते हैं ad set budget optimization, that is ABO।
तो ये कुछ टर्म्स हैं, CBO, ABO। अगर मैं कभी बोलता हूँ CBO it means campaign level पे हम बजट डिसाइड कर रहे हैं, ABO की बात कर रहा हूँ तो यानी एड सेट लेवल पे हम बजट को डिफाइन कर रहे हैं। अगर एड सेट लेवल पे बजट को डिफाइन करते हैं तो इसके अंदर जितनी भी एड कॉपीज हैं, जितने भी एड्स हैं, उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो अगेन सेम फंडा आ गया कि अब एड सेट के पास बजट है और जितने भी एड्स हैं उनको इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, लेकिन जिसको ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगी या जो अच्छा परफॉर्म करेगा उसको रन टाइम पर ज़्यादा बजट अलोकेट कर दिया जाएगा। तो ये फर्क होता है कैंपेन बजट Optimization में और एड सेट बजट Optimization में। अब मैं आपको ये बता देता हूँ जाते जाते कि कौन सा केस में, किस केस में कौन सा you know method use करना चाहिए। अगर मान लीजिए आपने कैंपेन बनाया और उसके अंदर एक ही एड सेट है, उसके अंदर एक ही एड सेट है और एक दो ही एड कॉपीज हैं, एड दो, एक दो ही एड्स हैं, तो उस केस में आप चाहे CBO यूज़ करें या ABO यूज़ करें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि क्या एक ही है। मतलब ये वही बात हो गई ना कि आपके घर में एक ही बच्चा है, मतलब एक ही बेटा है बेटी जो भी है, एक ही चाइल्ड है और जो पेरेंट है, तो अब उनको ये देखने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे किसी और को देना है, जो भी है उसी का है, चाहे रिश्तेदार उसको कितने भी पैसे देके जाए, जो भी है उसी का है। तो यानी एक सिंगल एड सेट के केस में चाहे आप CBO यूज़ करें या ABO यूज़ करें, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, यानी CBO का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन वहाँ नहीं है। लेकिन अगर आपके कैंपेन में दो या दो से ज़्यादा एड सेट हैं तब आप CBO को यूज़ करें तो आपकी जो मेहनत है वो बचेगी, हैसल है वो बचेगा और जो बजट का इवनली डिस्ट्रीब्यूशन है वो होगा और आपको मैक्सिमम जो रिजल्ट्स हैं वो मिलेंगे। तो ये दोनों के सिनेरियो आपको मैंने बता दिए। जब सिंगल एड सेट है तो आप कोई भी यूज़ करें चलेगा, लेकिन मल्टीपल एड सेट है तो रेकमेंड ये होता है कि आप CBO यूज़ करें, उससे आपका जो परफॉर्मेंस है वो बढ़ेगी। और अल्टीमेटली देखिए अल्फा बीटा टेस्टिंग करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं कि CBO से आपके बेस्ट रिजल्ट आएंगे ही आएंगे, हो सकता है आ जाए, हो सकता है नहीं है, लेकिन जो फेसबुक गाइड करता है वो CBO करता है अगर आपके दो या दो से ज़्यादा एड सेट हो तो। तो गाइज ये था बजट एलोकेशन का फंडा कि कहाँ पर किस लेवल पर बजट एलोकेट कर सकते हैं, कितने टाइप से कर सकते हैं, कौन कौन से Optimization के मेथड हैं और उनका क्या मतलब है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और हमारी Facebook Ads Series के नेक्स्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो, सो that हमारी जितनी भी वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और देखते रहें my online master. Bye bye.